राम राम संगवारी हो, मैं ऋषि साहू Udaan IAS academy के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं उत्तर पुस्तिका वर्ष 2018 के मुख्य परीक्षा की, और इस कड़ी में हम आज देखने वाले हैं वो है छत्तीसगढ़ की सामाजिक परिदृश्य या छत्तीसगढ़ की कला संस्कृति। ये आपका भाग जो है मुख्य परीक्षा के प्रश्न पत्र 6 में शामिल है और भाग 3 में ये शामिल है, जिसमें लिखा हुआ है छत्तीसगढ़ का सामाजिक परिदृश्य। इसी पर हम देखेंगे 2018 की उत्तर पुस्तिका के साथ बेहतर अंक लाने की एक योजना और आपको उत्तर लेखन किस प्रकार करने हैं जिससे अधिक से अधिक आप अंक अर्जित कर सके। तो देखते हैं इसके पहले सिलेबस को और फिर इसके पूछे जाने वाले प्रश्नों के प्रारूप। सिलेबस देखें तो सिलेबस में लिखा हुआ है जनजाति, तो जनजाति का सामाजिक संगठन, परिवार, विवाह, गोत्र, ये सब चीजें हैं। उसमें फिर आगे जनजातियों के विकास, इतिहास और इससे नीतियां और संवैधानिक प्रावधान की बात कही गई है। विशेष पिछड़ी जनजाति, अन्य जनजातियां, जातियां, अन्य पिछड़ी वर्ग की जातियां, ये लिखा हुआ है। और इन सब में आपके आभूषण और विशेष परंपराएं, जनजाति समस्याएं, समस्या से संबंधित प्रश्न यहाँ से आते हैं। छत्तीसगढ़ की लोक कला, लोक संस्कृति, ऐसे पूरे छत्तीसगढ़ की कला संस्कृति में छत्तीसगढ़ के संगीत एवं ललित कला के लिए स्थापित संस्थाओं को लेते हुए पर्यटन तक ये आपका पाठ्यक्रम है। पाठ्यक्रम पर हम ज़्यादा विस्तार से चर्चा नहीं कर रहे हैं, बढ़ते हैं हम आगे, देखते हैं इसके प्रारूप को। प्रश्न और अंकों के प्रारूप की बात करें हम तो इस भाग 3 से कुल 17 प्रश्न आने हैं। 17 प्रश्न में देखें इन प्रश्नों का एक वितरण, तो 2 अंक के प्रश्न आने हैं 8, प्रत्येक प्रश्न में 2-2 अंक होंगे। जिसकी शब्द सीमा होगी वो होगी 30 और कुल अंक देखें तो होंगे 16। चार चार अंक के प्रश्न आने हैं 5, शब्द सीमा होगी 60 और कुल अंक होंगे 20। आठ आठ अंक के प्रश्न आने हैं 3, शब्द सीमा होगी 100 और कुल अंक हो जाएंगे 24। वहीं 15 अंक के 2 प्रश्न आपको दिए रहेंगे जिसमें से आपको एक बनाना अनिवार्य है, मतलब प्रश्नों की संख्या 1 जो बनाना है, शब्द सीमा 175 और कुल अंक हो जाएंगे पंद्रह। इस प्रकार हम कुल अंक देखें इस भाग से इन सत्रह प्रश्नों के कुल अंक तो वो होंगे पचहत्तर, सेवेंटी फाइव मार्क्स के इस भाग तीन छत्तीसगढ़ के सामाजिक परिदृश्य से आने हैं। अब देखते हैं वर्ष 2018 में पूछे गए प्रश्नों का उत्तर पुस्तिका के साथ एक विश्लेषण। तो पहले हम बात कर रहे हैं दो अंकों के प्रश्नों की। कितने प्रश्न होंगे? आठ। एक एक करके देखते हैं। प्रश्न नंबर पहला प्रश्न आया था, जनजाति की परिभाषा दीजिए। अब आपको हम बता देना चाहते हैं कि किसी भी मानव शास्त्रियों ने इस जनजाति समुदाय की कोई एक परिभाषा नहीं दी है। हर मानव शास्त्रियों ने अलग-अलग परिभाषाएं इसकी प्रस्तुत की हैं। अगर आपको लिखना है चार लाइन में, क्योंकि दो अंक के लिए चार लाइन आपको मिलेगा, स्पेस इतना है, इन चार लाइन में आपको मैनेज करना है। तो आप लिख सकते हैं पॉइंट करके भी, क्या लिख सकते हैं कि आदिवासी परिभाषा करके साइड हेडिंग दे दें, या जनजाति परिभाषा में शामिल है एक इनका दुर्गम आवास क्षेत्र। फिर आप बता सकते हैं इनकी विशिष्ट कला एवं संस्कृति। फिर आप बता सकते हैं इनकी प्रथाएं, इनकी प्रथागत कानून जिनसे इनकी पूरी सामाजिक और धार्मिक व्यवस्था का संचालन होता है। वहीं जीववाद की परिकल्पना पर इनका जीवन यापन। तो चार पॉइंट में आप चार चीजें लिख सकते हैं। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न दूसरा है, छत्तीसगढ़ में जनजातियों में कौन सी प्रमुख भाषाई समूह है? तो तीन भाषाई समूह है। एक को बोलते हैं मुंडा भाषा परिवार, एक को बोलते हैं द्रविड़ भाषा परिवार, एक को बोलते हैं आर्य भाषा परिवार। इनके द्वारा ये तीनों लिखा गया है। अब इनमें इनको प्राप्त अंक हम देखें तो इस दो अंक में इनको मिला है एक अंक, एक अंक मिला हुआ है। अगर इसमें और आप लिखना चाहें, इनके द्वारा लिखा गया मुंडा भाषा परिवार, आर्य भाषा परिवार, द्रविड़ भाषा परिवार, तो हो सके और आप थोड़ा से लिख देते कि मुंडा भाषा परिवार में कौन-कौन सी जनजाति बोली जाती है, कोरकू, मावासी, निहाली, ये दो तीन एग्जाम्पल आप दे सकते हैं। यहाँ पर दे सकते हैं आर्य भाषा परिवार में हल्बी, भतरी, ये दे सकते हैं, पंडो। द्रविड़ भाषा परिवार में आप दे सकते हैं कुड़ुक, मेनली जो आता है कुड़ुक है, गोड़ी है, मुड़िया है, माड़िया है। थोड़ा एग्जाम्पल देंगे तो यहाँ पर कुछ और अंक पॉइंट फाइव एटलीस्ट बढ़ सकते हैं। लिखा गया सही है ये। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न अगला है, घोटुल के प्रकार ये लिखिए। अब घोटुल तो आपको सबसे पहले बताना है, घोटुल मुरिया आदिवासी में प्रचलित एक युवा गृह है। फिर इसके प्रकार में मतलब इसके फंक्शन बताना है क्या क्या होता है इसमें। तो घोटुल में जो आपके सदस्य होते हैं, पुरुष सदस्य को क्या बोलते हैं तो वो आप बताएंगे, महिला सदस्य को क्या बोलते हैं ये आप बताएंगे, पुरुष के प्रमुख क्या कहलाते हैं वो आपको बताना है, महिलाओं की प्रमुख क्या कहलाती है वो आपको बताना है। यहाँ पर देखें तो आपको जगह मिलेगा चार लाइन। अब इनको अंक हम देखें इस प्रश्न के लिए तो इनको मिला है एक अंक। आप पॉइंट में भी बता सकते हैं। पॉइंट नंबर एक, घोटुल मुरिया आदिवासी समुदाय में प्रचलित युवा गृह है। फिर बता सकते हैं सदस्य करके, तो आप बताएंगे कि पुरुष सदस्य, फिर बताएंगे आप महिला सदस्य, फिर बताएंगे इनके प्रमुख, तो प्रमुख में पुरुष प्रमुख किन नाम से जाने जाते हैं, महिला प्रमुख किन नामों से जाने जाते हैं। और फिर बता दीजिएगा एक लाइन में अगर आप आ रहा है तो इनका उद्देश्य घोटुल स्थापित करने का मेन ऑब्जेक्ट क्या है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है जैत खाम क्या है? तो आप बताइएगा कि छत्तीसगढ़ में सतनाम पंथ से संबंधित जैत खाम है। जैत खाम के बारे में फिर बताइएगा कि ये जो है लकड़ी का एक स्तंभ होता है जो कि सादा कलर में होता है। इसमें सादा कलर का एक झंडा होता है, जिस उसी झंडा को चढ़ाने की क्रिया, लगाने की क्रिया पालो चढ़ाना बोलते हैं। ठीक, फिर बता दीजिएगा कि ये झंडा शांति का प्रतीक है। जैत खाम एक स्तंभ है सतनाम पंथियों के आपका धार्मिक प्रतीक के रूप में, ऐसा भी आप बता सकते हैं। चार लाइन में आपको मैनेज करना है। इसमें अगर इनको मिले अंक देखें तो एक अंक प्राप्त हुआ इनको। बढ़े आगे, प्रश्न अगला है, छत्तीसगढ़ में किन्हीं दो राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य के नाम लिखे। तो इसमें सीधा लिखना है, साइड हेडिंग दे राष्ट्रीय उद्यान, दो ठो नाम लिख देना है, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान, इंद्रावती। ठीक, अभ्यारण्य ग्यारह में से कोई दो नाम लिख देना है। इसमें आपको पूरे से पूरे नंबर मिल सकते हैं, लेकिन इनको प्राप्त अगर हम अंक देखें तो इनको एक अंक मिला हुआ है। इसमें पूरे से पूरे अंक भी मिले हैं कुछ कई लोगों को, दो के दो अंक, क्योंकि इन्होंने भी लिखा है पूरा। तमोर पिंगला, सेमर सोत, दो अभ्यारण्य, इंद्रावती, कांगेर घाटी। बढ़ते हैं आगे, लोकोक्ति को परिभाषित करते हुए इसके दो उदाहरण दीजिए। अब ये लोकोक्ति है, जनरली हम जानते हैं लोगों में प्रचलित उक्ति लोकोक्ति कहलाती है, डिफाइन कर दीजिएगा, फिर दो ठने उसके उदाहरण देना है। ये आपका प्रश्न अगला है, पहले परिभाषा उसके बाद इसके दो उदाहरण। बढ़ते हैं आगे, प्रश्न सातवां है, हरतालिका उत्सव का क्या महत्व है? आपको इसका महत्व बताना है। तो महत्व अगर देखें तो एक तो सामाजिक महत्व होगा, एक धार्मिक महत्व होगा। हरतालिका कहने का मतलब इसको छत्तीसगढ़ी में बोले तीजा। अब तीजा का क्या महत्व है रे भाई? तो ये जो है माताओं के लिए महत्व रखती है, महिलाओं के लिए महत्व रखती है। इस दिन जो है महिलाएं जो है वो निर्जला व्रत रखती है अपने पति के दीर्घ आयु के लिए। पौराणिक महत्व आप जोड़ सकते हैं, ये तीजा उपवास माता पार्वती से जुड़ता है, तो महत्व को आप, आप एक्सप्लेन करेंगे यहाँ पर। हरतालिका व्रत का महत्व दो तीन पॉइंट में मेंशन करिएगा। सरहुल का संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए, सरहुल पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। सरहुल तो आपको पता होना चाहिए, सरहुल जो है उरांव जनजाति के द्वारा चैत्र महीने में मनाया जाने वाला एक पर्व है।
इसी पर्व के दौरान उरांव आदिवासी समुदाय जो है वो एक नृत्य करते हैं जिसको सरहुल नृत्य के नाम से जाना जाता है। बढ़ते हैं आगे। अब हम बात कर रहे हैं चार अंक वाले प्रश्न की, जिसकी शब्द सीमा साठ होगी और इसमें आपको प्रश्न मिलेंगे पांच। एक एक करके देखते हैं। प्रश्न नंबर पहला चार अंक वाला, कोटोमसर गुफा क्यों प्रसिद्ध है? तो आप बताइएगा कोटोमसर गुफा की प्रसिद्धि, तो प्रसिद्ध होने का एक कारण ये जो है लंबी गुफा है, प्राकृतिक गुफा है। फिर अब बताएंगे यहाँ चूने से आकृति निर्मित है, यहाँ फिर एक अंधी मछली, विशिष्ट प्रकार की मछलियां पाई जाती है। वो इन पॉइंट्स में मेंशन करते हुए आपको इन सात लाइन में लिखना है। सात लाइन आपको मिलेगा स्पेस इस चार नंबर के लिए। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर, देखते हैं अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति में अंतर बताइए। तो ऐसे तो मैं पहले बताया कि अनुसूचित जनजाति कोई एक परिभाषा नहीं है, अलग-अलग मानव शास्त्रियों का अलग-अलग परिभाषा है, वैसी अनुसूचित जाति समुदाय का है। लेकिन जो भारतीय संविधान अनुसूचित जाति आदेश के आधार पर अगर परिभाषा देखें तो अनुसूचित जाति को मैं पहले बता रहा हूं, अनुसूचित जाति वह मानव समुदाय जो ऐतिहासिक रूप से शोषित तथा वंचित रहे हों। शोषित और वंचित ये दो शब्द है, इनको भारतीय संविधान अनुसूचित जाति आदेश 1950 के तहत इस लिस्ट में शामिल किया गया है। एक अनुसूचित जनजाति, इसको कैसे डिफाइन करेंगे? तो ऐतिहासिक रूप से पिछड़े हुए, अब पिछड़ापन का बहुत है आर्थिक, सामाजिक, प्रशासनिक, ऐतिहासिक रूप से पिछड़े हुए ऐसे मानव समुदाय को भारतीय संविधान अनुसूचित जनजाति आदेश 1950 में सूचीबद्ध किया गया है। ये बताइएगा आप अंतर में। फिर आप आगे बता सकते हैं अनुसूचित जाति और जनजाति में अंतर, लेकिन मेनली ये अंतर बताना है। अब संवैधानिक प्रावधान लेके अंतर बताना है कि अनुसूचित जाति के लिए संवैधानिक प्रावधान क्या है, तो कौन से अनुच्छेद में इनको दिया गया है, तो 341। अनुसूचित जनजाति को कहाँ सूचीबद्ध किया गया है, तो 342। अब आप छत्तीसगढ़ के प्रश्न हल कर रहे हैं तो आप यहाँ पर बता सकते हैं कि ये जो अनुसूचित जाति है वो छत्तीसगढ़ में तिरालीस सूचियों में सूचीबद्ध है, जबकि ये जो है वो बयालीस सूची में सूचीबद्ध है। तीन अंतर हो गया, तीन अंतर में आपके पूरे सात लाइन कवर हो जाएंगे। आप यहाँ पर अंतर लिखते हैं, वैसे भी यहाँ हेडिंग दीजिए अनुसूचित जाति, यहाँ हेडिंग दे दीजिए अनुसूचित जनजाति। अगर इनको मिले अंक हम देखें तो इस प्रश्न में चार अंक में इनको आधा मिला है, मतलब दो अंक मिला हुआ है। ऐसा लिखते हैं तो कुछ और अंक अर्जित हो जाते थे, लेकिन इनको ने, इन्होंने भी सही लिखा है उसको पैराग्राफ राइटिंग के। बढ़ते हैं आगे।
प्रश्न है, छत्तीसगढ़ के आदिवासी आंदोलन पर एक टिप्पणी लिखिए। अब हम इतिहास में पढ़ते हैं ये आदिवासी आंदोलन, तो हम पढ़ते हैं कहानी शुरू होता है बस्तर क्षेत्र की पूरी कहानी आदिवासी आंदोलन में, थोड़े बहुत आपके मिलेंगे सरगुजा क्षेत्र में, जिसमें से हम पढ़ते हैं हलवा विद्रोह से कहानी। आप हलवा विद्रोह डालिएगा, हलवा के बाद जो आपका भोपाल पट्टनम संघर्ष हुआ था, परलकोट का विद्रोह हुआ था, भूमकाल का विद्रोह हुआ था, मूरिया मेरिया, ऐसे विद्रोहों को या तो आप पॉइंट में लिख सकते हैं दो तीन को, ऐसे पहले बता दीजिए कि बस्तर क्षेत्र में ये ये विद्रोह हुए, ठीक, कारण थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिएगा कि ये विद्रोह क्यों हुए, तो विभिन्न कारण थे, मेन कारण था शोषण। फिर आप बता सकते हो उत्तर छत्तीसगढ़ में भी ऐसे विद्रोह हुए, गोंड विद्रोह हुआ था 1932 में, ये बता सकते हैं आप। उरांव बगावत हुआ था 1918 में, तो विद्रोहों को यहाँ पर मेंशन करते हुए आपको लिखना है। प्रश्न अगला है, छत्तीसगढ़ लोकनाट्य गम्मत का विवरण दीजिए। गम्मत, अब आप बताएंगे कि ये जो है छत्तीसगढ़ का एक प्रचलित लोकनाट्य है। यह छत्तीसगढ़ में दो रूपों में प्रचलित है, रतनपुरिया गम्मत बोलते हैं और खड़ी गम्मत बोलते हैं। अब गम्मत फिर आप बता दीजिएगा इसकी विषय वस्तु, तो विषय वस्तु में आप बताइएगा कि गम्मत में जो है सामाजिक बुराइयों पर आघात किया जाता है और उसका मंचन होता है, ठीक, जैसे नाचा हंसी ठिठोली के माध्यम से मंचन होता है, ठीक उल्टा गम्मत जो है हंसी ठिठोली रहेगा ही, लेकिन इसमें सामाजिक बुराई जैसे शराबखोरी, बाल विवाह, महिला प्रताड़ना, ऐसे सामाजिक बुराइयां हमारे समाज में है, इन्हीं का मंचन गम्मत के माध्यम से किया जाता है और किया जाता है तो टोली मंडली के माध्यम से किया जाता है। आप एक्सप्लेन करिएगा यहाँ पर। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, सिरपुर का क्या महत्व है? सिरपुर, तो आप बताइएगा सिरपुर का सामाजिक महत्व, सांस्कृतिक महत्व, ऐतिहासिक महत्व और पुरातात्विक महत्व। आपके पास सात लाइन है, सात लाइन में चार महत्व, चार पॉइंट लिखिएगा। अगर ऐतिहासिक महत्व देखें तो सिरपुर का संबंध इतिहास में सरबपुरी तथा पांडुवंश से रहा है। अगर इसका हम देखें सांस्कृतिक महत्व तो सिरपुर एक प्रमुख सांस्कृतिक स्थल है जो मिश्र संस्कृति के केंद्र के नाम से जाना जाता है प्राचीन काल से ही, जहां पर जैन, बौद्ध और हिंदू धर्म का समागम है। फिर आप बता सकते हैं इसका पुरातात्विक महत्व, तो यहीं के पुरातात्विक उत्खनन से कई स्मारक मिले हैं। जैसे बोला जाए तो यहीं पर है आनंद प्रभु कुटी विहार जो पुरातात्विक उत्खनन से प्राप्त हुए। सामाजिक महत्व, यहाँ एक विशिष्ट कला संस्कृति विद्यमान है और यहीं पर होता है सिरपुर का मेला माघ पूर्णिमा में, और यहीं पर होता है आपका सिरपुर महोत्सव। चार पॉइंट में आप बताइएगा, ज़्यादा बेटर रहेगा। इन्होंने भी लिखा इंडिकेट करते हुए जोड़ा है इतिहास को। फिर इतिहास में ही आगे बढ़ गए हैं। लक्ष्मण मंदिर ये भी इतिहास का है। अब जोड़ दिए हैं संस्कृति धर्म को, तो इनके द्वारा भी लिखा गया। इनको अगर हम देखें मार्किंग तो इनको मिला है चार में से दो। आप चार पॉइंट में लिखिएगा, थोड़ा सा आंसर में विशिष्टता आएगी, क्योंकि सब लाइन कम है और आपको ज़्यादा चीज़ें कंटेंट देनी है ताकि प्रभावी आपका उत्तर लेखन हो। बढ़ते हैं आगे, अब देखते हैं हम आठ अंक वाले प्रश्न। शब्द सीमा होगी जिसमें सौ, और यहाँ पर आपको जगह दिखाते हैं, स्पेस दिखाते हैं कि कितना स्पेस आपको मिलेगा। तो नंबर एक लाइन, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां, बारहवां और तेरहवां। तेरह लाइन है आपको आठ अंक के प्रश्न लिखने के लिए। अब देखते हैं प्रश्न। प्रश्न आया हुआ था, छत्तीसगढ़ की कौन सी जनजाति टोकरी निर्माण के लिए प्रसिद्ध है? आप बताइएगा कि छत्तीसगढ़ के आदिवासी समुदाय कलात्मक रूप से संपन्न है और यहाँ मुख्यतः बांस शिल्प का कार्य विभिन्न जनजातियां करती है, जैसे बिरहोर, विशेष पिछड़ी की मैं बात करूं तो कमार, ये दोनों विशेष पिछड़ी हैं जो बांस शिल्प में लगे हुए हैं। ठीक, बात करें अगर अन्य और आदिवासी समुदाय तो धनवार भी बांस शिल्प का काम करती है। और एक गोंड की उपजाति है जो कंडरा के नाम से जानी जाती है। जनरली ये कंडरा आदिवासी समुदाय मध्य छत्तीसगढ़ में निवास करती है। और यहाँ पर टोकरी निर्माण की बात करें, चरिहा, टुकना, सूपा, ये सब टोकरी बोले तो ठीक छत्तीसगढ़ ही में, तो टोकरी निर्माण का संबंध इन्हीं से है, कंडरा आदिवासी समुदाय से, जो कि गोंड की एक उपजाति या उपजनजाति है। तो आप पूरा एक्सप्लेन करिएगा कंडरा। तो पहले तो आपको बताना है छत्तीसगढ़ कौन सी जनजाति टोकरी निर्माण के लिए प्रसिद्ध है, तो बताना है कि छत्तीसगढ़ के आदिवासी समुदाय कलात्मक रूप से संपन्न है, ये जो इनकी कला है वो इनके आजीविका का साधन भी है। फिर आपको बताना है बांस शिल्प छत्तीसगढ़ में प्रमुखता से आदिवासी समुदाय के द्वारा ही किया जाता है, आदिवासियों के नाम लिख देना है, इन इन आदिवासी लोग ये कार्य करते हैं। टोकरी निर्माण का कार्य बांस शिल्प की ही कला में शामिल है और ये कार्य जो है मुख्यतः, मुख्यतः बोलिएगा, ऐसा नहीं बाकी लोग नहीं करते, मुख्यतः बोलना जरूरी, कंडरा आदिवासी समुदाय करती जो कि गोंड की उप जनजाति है। फिर बताइएगा कि ये परंपरा ये अपने आजीविका निर्वहन के लिए आगे बढ़ा रही है और अभी भी इस कला या इस व्यवसाय में ये समुदाय लगा हुआ है। बढ़ते हैं आगे। अगला प्रश्न है, बस्तर के गोंड जनजाति के कलात्मक स्मृति स्तंभों का क्या महत्व है? स्मृति स्तंभ और बस्तर के कलात्मक कहने का मतलब इसमें मुड़िया माड़िया मेनली, ऐसे तो बहुत आदिवासी समुदाय गोंड में आप देखिए दक्षिण छत्तीसगढ़ के आदिवासी जो गोंड में आते हैं, हलवा छोड़ सब के सब आते हैं, अबूझ माड़िया, मुरिया, माड़िया, परजा, धुरवा, दोरला, ये सब बस्तर क्षेत्र के आदिवासी समुदाय हैं जो गोंड की उप जनजातियां हैं, जिसमें से मुरिया और दंडामी माड़िया या माड़िया की मैं बात कर रहा हूं।
मृतक स्मृति स्तंभ, स्मृति स्तंभ बहुते होते हैं, उसमें से मैं मृतक स्मृति स्तंभ की बात कर रहा हूँ। इन लोग स्मृति स्तंभ बनाते हैं जब इनके परिजन का डेथ हो जाता है। उस स्मृति स्तंभ में जैसे जनरली आप सुने होंगे मठ बनाते हैं मरने के बाद, वैसे ही इनके परिजनों का जब निधन होता है तो उनको जनरली दफनाने की परंपरा रही है, तो दफनाते हैं तो वहीं पर एक सजा के मस्त खंभा को उसी को गड़ा देते हैं और उनका जो भी शौक रहा होगा जीवन काल में जो भी किए होंगे उन चित्रों को कलात्मक रूप से अंकित कर दिया जाता है, तो उसी को बोलते हैं स्मृति स्तंभ। ये परंपरा गोंड आदिवासी में प्राचीन काल से रही है और ये अभी भी प्रचलन में है। बढ़ते हैं आगे। प्रश्न आठ नंबर का आखिरी था, देवारों के सांस्कृतिक धरोहर, परंपरागत लोक कथाएं, परंपरागत नृत्यों पर प्रकाश डालिए। अब दिखा रहा है सांस्कृतिक धरोहर में परंपरागत लोक कथा और परंपरागत नृत्य। किसकी बात किया जा रहा है? देवार। अब हमें पहले देवार जानते हैं, देवार कौन है। तो छत्तीसगढ़ के जो तिरालीस अनुसूचित जाति समुदाय है सूचीबद्ध, उसमें से एक है ये देवार। कहने का मतलब छत्तीसगढ़ का एक अनुसूचित जाति है, शेड्यूल कास्ट है। अब यहाँ पर इनकी लोक परंपरा, तो देवार बंजारा समुदाय कहलाता है। ये जो है अपनी आजीविका का निर्वहन जो है घूम घूम कर, नाच गाकर या फिर लोक कथा गाकर करते हैं। जैसे इसमें विशिष्टता है एक महिला, वो है आपकी रेखा देवार जी, जो फेमस इस लोक कथा में या लोक गायिका में देवार समुदाय का प्रतिनिधित्व करती हैं। तो सांस्कृतिक धरोहर, ये धरोहर इनमें शुरू से विद्यमान है और ये इनकी संस्कृति का ही then है और इनकी आजीविका का साधन भी है। तो आपको बताना है परंपरागत लोक गाथा, ये देवार समुदाय विभिन्न लोक गाथाओं का गायन करते हुए अपनी आजीविका को चलाती है और संस्कृति को आगे बढ़ा रही है। वहीं आप बताइएगा परंपरागत नृत्य, तो बीरम नृत्य देवार जाति के द्वारा ही गाया जाता है और इन लोग नृत्य गीत गाकर अब मांगते हैं, बंजारा का जीवन जीते हैं। आप इसी में बता सकते हैं, इस नृत्य परंपरागत नृत्य में ही बोल सकते हैं कि ये जो देवार समुदाय है वो छत्तीसगढ़ में गोदना शिल्पकार के रूप में भी कार्य करते हैं, क्योंकि यहाँ पर सांस्कृतिक धरोहर, धरोहर में ये भी आएगा, गोदना कला इनको मिला है धरोहर। ठीक, बढ़ते हैं आगे। प्रश्न पंद्रह अंक का है, शब्द सीमा एक सौ पचहत्तर है, दो प्रश्न दिए हुए हैं जिसमें से आपको एक लिखने हैं। प्रश्न एक दिया हुआ था, छत्तीसगढ़ की जनजातियों में पाए जाने वाले विवाह प्रकारों का वर्णन कीजिए। और प्रश्न दूसरा अथवा करके दिया हुआ है, जनजाति विकास में शिक्षा संबंधी संवैधानिक प्रावधान, इनके शिक्षा के विकास के लिए क्या-क्या प्रावधान किया गया है और कौन-कौन सी योजनाएं संचालित की जा रही है।
बात करें अगर तो इनके द्वारा जो उत्तर लिखा गया है वो दूसरा वाला है, जनजाति विकास में शिक्षा संबंधी प्रावधान और शासकीय योजनाएं। तो आप इसमें शिक्षा संबंधी संवैधानिक प्रावधान बता सकते हैं कि संविधान में क्या-क्या प्रावधान है। आप इसमें जोड़ सकते हैं क्या राइट टू एजुकेशन को भी, क्योंकि वो भी शिक्षा संबंधी संवैधानिक विधिक प्रावधान है, विधि बनाया गया 2009 में। फिर आप सरकारी योजना बता दीजिएगा, प्रयास आवासीय विद्यालय, क्योंकि ये भी जनजातियों के विकास में, क्योंकि जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र, हमारा आदिवासी क्षेत्र ही नक्सल प्रभावित क्षेत्र है, तो उस, उन बच्चों के विकास के लिए आवास है। फिर एकलव्य बता सकते हैं, एकलव्य विद्यालय का संचालन हो रहा है, निःशुल्क इन लोग को पाठ्य पुस्तक, गणवेश वितरण किया जा रहा है, वो सब आप एक्सप्लेन करते हो, इसको लिख सकते हैं। बात करें अगर इस प्रश्न इनको लिखने में जो अंक मिला हुआ है 15 में से, वो है 9 अंक, बहुत ही अच्छा अंक है, 9 अंक इनको मिला हुआ है इसके लिए। इस प्रश्न में इसके ऊपर जो है इसमें क्या लिखना है, विवाह के प्रकार। तो आदिवासी समुदाय में विधि मान्य विभिन्न प्रकार के विवाह का प्रचलन है। और विवाह का प्रचलन अगर देखें तो इसमें एकल विवाह भी होता है, बहु विवाह भी होता है। कहने से तात्पर्य ये है कि एक लड़का जो है एक लड़की से विवाह करे तो एकल, और एक लड़का या लड़की एक से अधिक लड़का लड़की से विवाह करे तो बहु विवाह है। फिर आपको बता देना है इनके विधि मान्य विवाह में पति भातृ भी विवाह होता है। पति के मृत्यु के पश्चात भाई से, मतलब बोले छत्तीसगढ़ी तो देवर से शादी करते हैं। पत्नी भगिनी विवाह भी होता है, जब पत्नी का डेथ हो जाता है तो भगिनी, उनकी बहन पत्नी के, कहने का मतलब छत्तीसगढ़ी में बोले तो सारी, साली से भी विवाह करते हैं लोग, ये आपको बताना है। फिर उसके बाद एक एक करके सामान्य विवाह का प्रचलन रहा है इस आदिवासी समुदाय में, गंधर्व विवाह का प्रचलन रहा है, भगेली या छत्तीसगढ़ी में बोलते हैं उड़हरिया विवाह का प्रचलन रहा है। एक एक लाइन में एक्सप्लेन करेंगे। फिर लमसेना विवाह होता है, गुरावट विवाह होता है, उड़हरिया विवाह होता है, भगेली विवाह होता है, चढ़ विवाह होता है, पायसतूर विवाह होता है। ऐसे आप विवाह परंपराओं को पॉइंट टू पॉइंट बताना चाहें तो भी ठीक है, नहीं तो फिर आप पैराग्राफ राइटिंग ज़्यादा बेटर है कि आप पॉइंट टू पॉइंट बताएं, क्योंकि इसमें आपको जो जगह मिलेगा, यहाँ से आप देख पा रहे हैं दो लाइन यहाँ पर है, उसके बाद आपको एक पूरा पेज मिला हुआ है। इस पूरे पेज में मतलब थोड़ा सा स्पेस है, आपको पॉइंट टू पॉइंट ही लिखना है, क्योंकि विवाह परंपरा बहुत सारी है, आप लिखते चलेंगे पूरा विवाह नहीं आ पाएगा। जैसे इन, इन्होंने शिक्षा वाला लिखा है तो देखिए पॉइंट टू पॉइंट लिखा हुआ है, योजना, फिर उसके बाद कौन कौन से आवासीय विद्यालय योजना, जवाहर उत्कर्ष, मुख्यमंत्री बाल भविष्य, इसी में प्रयास विद्यालय आएगा, आस्था गुरुकुल सब आएगा, छत्तीसगढ़ युवा कैरियर निर्माण योजना, यही जो है आपका कोचिंग देता है फ्री में, सिविल सर्विसेज ये भी वही है, छात्रावास, छात्रावास प्रोवाइड किया जा रहा है, ठीक।
ये फिर स्वस्थ जन स्वस्थ मन योजना। तो ये योजनाएं हैं वो पॉइंट टू पॉइंट इनके द्वारा लिखा गया, तो इनको अच्छी मार्किंग हुई है। ये था आपका छत्तीसगढ़ का सामाजिक परिदृश्य जो मुख्य परीक्षा के आपके प्रश्न पत्र छह में है। आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए आपसे विदा लेता हूं। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।